So hey guys, welcome to daily market analysis video, जहां पर हम nifty और banknifty का डेली एनालिसिस करते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि नेक्स्ट डे किस तरीके से हम उसको ट्रेड कर सकते हैं एंड उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। इसके अलावा बेस्ट स्टॉक जिनको कल हम Intraday के अंदर ट्रेड कर सकते हैं और सारे ट्रेड का लॉजिक क्या है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हम banknifty का चार्ट लगाए यहाँ पर एंड आज हमको काफ़ी अच्छी एक ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनती हुई नजर आई है। देखो लास्ट टाइम मैंने बताया था कि एक गैप पेंडिंग है, ठीक है। यहाँ पर एक गैप पेंडिंग था, इस लेवल से देख सकते हो। इस लेवल से अगर मैं बात करूँ यहाँ से एंड समवेयर अराउंड यहाँ पर ये पूरा गैप पेंडिंग था। इस गैप को यहाँ पर फिल किया, फिल करने के बाद एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम हुआ। मोमेंटम के बाद देख सकते हो दो दिन प्राइस ने यहाँ पर थोड़ा सा गैप, थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर हमको देखने को मिला। उसके बाद आज हमको एक शानदार रिकवरी देखने को मिली। जिन्होंने भी शॉर्ट किया होगा आज शॉर्ट कवरिंग हमको थोड़ी बहुत देखने को मिली है। एंड डेफिनेटली कल का जो डे लो था वो डे लो क्रॉस नहीं कर पाई प्राइस और उसके बाद एक शार्प मोमेंटम ऊपर की तरफ हमको देखने को मिला, ठीक है। यानी कि गैप डाउन ओपनिंग हुई थी, उसके बाद जो प्रीवियस डे का जो लो था वो ब्रेक नहीं कर पाई प्राइस और उसके बाद शार्प शार्प मोमेंटम अपसाइड हमको देखने को मिला। चलिए छोटे टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं। एंड ऑफ the day देखोगे काफ़ी अच्छा, एंड ऑफ the day में काफ़ी अच्छा रिकवरी हमको देखने को मिली। मॉर्निंग में देख सकते हो ऊपर की तरफ मूव किया, फिर से हमको सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, फिर से एंड ऑफ the day काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिला एंड अपसाइड समवेयर ऊपर की तरफ टॉप लेवल के आसपास इसने क्लोजिंग दी। तो यहाँ पर हमको एक शानदार डब्ल्यू पैटर्न सिंपल एक priceaction बदलता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है। अगर टॉप लेवल से देखोगे तो अभी भी priceaction हम देखें तो एक नेगेटिव priceaction बनता हुआ नजर आ रहा है एंड प्राइस ने समवेयर अराउंड यहाँ पर क्लोजिंग दी। तो कल अगर साइडवेज होकर एक बुलिश मोमेंटम दे दे प्राइस तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल में मार्क कर देता हूँ किस लेवल के बाद आप इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं इमीडिएटली, ठीक है। तो अगर कल प्राइस साइडवेज ओपन होती है और पैंतीस हज़ार सात सौ अस्सी का लेवल क्रॉस करते ही हम इसको बाय कर सकते हैं, ठीक है। जो रिस्क कम लेना चाहते हैं वो पैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल क्रॉस करते ही बाय के लिए प्लान कर सकते हैं। राउंड लेवल नंबर की बात करो तो पैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल यहाँ पर राउंड लेवल नंबर है। बाकी जो इसने क्लोजिंग दी छह सौ बीस के आसपास दी, यानी कि सात सौ का लेवल भी बीच में एक राउंड लेवल नंबर दिख रहा है, ठीक है। तो सात सौ से आठ सौ के बीच में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि प्राइस डिसाइड करेगी कि यहाँ से उसको नीचे जाना है या फिर अपसाइड कंटिन्यू करना है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले पंद्रह मिनट में अगर आठ सौ के नीचे कहीं ओपन होती है, पैंतीस आठ सौ के नीचे ओपन होने के बाद अगर एक बुलिश मोमेंटम मिलता है तो हम इसको इमीडिएटली बाय के लिए प्लान करेंगे। डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट आपको इमीडिएटली यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की बात करूँ तो कुछ लेवल्स यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ कहीं आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। पहला जो लेवल है नीचे आठ सौ का लेवल क्रॉस करते हैं हम बाइक के लिए प्लान करेंगे। नौ सौ बीच में एक और रेजिस्टेंस लेवल की नौ सौ से नौ सौ पचास एक रेजिस्टेंस लेवल है, वो क्रॉस करते ही उसके बाद एक छत्तीस हज़ार का एक राउंड लेवल नंबर है और उसके बाद जो है छत्तीस हज़ार छत्तीस हज़ार सौ के आसपास जो डे हाई है, जो टॉप अभी रिसेंटली बना है वो, ठीक है। अभी वो तो हम उतना प्लान नहीं करेंगे, बीच में तीन लेवल है, तीन लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर होने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा नीचे में बात करूँ तो नीचे में अभी इसको हटा देता हूँ। स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट लेवल की अगर मैं बात करूँ तो आज का जो डे लो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर कल प्राइस साइडवेज ओपन होकर पहले पंद्रह मिनट में यही टॉप लेवल से अगर एक बिग रेड कैंडल बनाती है तो हम इसको शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हो अगर आठ सौ का लेवल क्रॉस किए बिना प्राइस यहाँ पर रेड कैंडल बना लेती तो हम इसको शॉर्ट के लिए प्लान कर सकते हैं, पहले पंद्रह मिनट का लो ब्रेक होते ही। एंड वहाँ पर target आपका सिंपली आज का जो डे लो है वहाँ तक हमारा प्लान हो सकता है, यानी कि पैंतीस हज़ार दो पैंतीस हज़ार तीन सौ तक का हमारा target हो सकता है, ठीक है। एंड अगर प्राइस थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होती है और पैंतीस हज़ार दो तीन सौ का लेवल क्रॉस करती है, यानी कि राउंड लेवल में बताऊँ तो पैंतीस हज़ार तीन सौ का लेवल तीन सौ पचपन या फिर यहाँ पे पैंतीस हज़ार तीन सौ का एक राउंड लेवल नंबर दिख रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा वीक यहाँ पे है, तो ये वीक वीक को हम मान रहे हैं, तो पैंतीस हज़ार तीन सौ का लेवल क्रॉस करते हैं हम उसको शॉर्ट के लिए प्लान कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होती है प्राइस एंड तीन सौ का लेवल क्रॉस करते एक बड़ा सेलअप हमको देखने को मिल सकता है, क्योंकि बीच में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर एक शार्प सेलिंग, यहाँ पर शार्प बाइंग I थी बाइंग आई थी पहले, तो एक शार्प सेलिंग भी आ सकती है यहाँ से, ठीक है। एंड प्राइस समवेयर अराउंड धीरे धीरे नीचे आते आते पैंतीस पाँच सौ तक का लेवल टेस्ट कर सकती है, ठीक है। तो अभी हम वो टेस्ट अभी हम वो चीज़ें नहीं देख रहे हैं। एंड फिलहाल आपको फोकस करना है कि यहाँ पर साइडवेज ओपन हो बुलिश मोमेंटम देगी तो काफ़ी अच्छा बुलिश मोमेंटम मिल सकता है, क्योंकि आज मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव हमको देखने को मिला है, ठीक है। चलिए अभी हम nifty को देख लेते हैं। nifty के अंदर देखोगे सेम ऊपर से टॉप लेवल से देखोगे तो हमको सेलिंग प्रेशर ही देखने को मिल रहा है। डेली टाइम फ्रेम की कैंडल की अगर मैं बात करूँ एक बार तो वो चार्ट लगा लेता हूँ। डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो आज हमको एक नेगेटिव कैंडल इसमें जरूर देखने को मिली, क्योंकि पिछले दो दिनों से देखोगे एक बड़ा गैपअप हुआ था। गैपअप होने के बाद एक होल्ड कैंडल होल्ड कैंडल बनाई बीच में, उसके बाद हमको एक आज रेड कैंडल देखने को मिली, ठीक है। तो यहाँ से थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर आया, लेकिन क्लोजिंग जो जो गैपअप वाली प्राइस थी उसकी जब जब इसकी ओपनिंग हुई थी वहाँ के आसपास इसने क्लोजिंग दी है, ठीक है। तो कल एक सेलअप भी आ सकता है या फिर बुलिश मोमेंटम, दोनों तरफ हमारा प्लान हो सकता है। चलिए मैं छोटे टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ। एंड समवेयर अराउंड छोटे टाइम फ्रेम पर देखोगे टॉप लेवल से अभी भी हमको एक नेगेटिव priceaction ईजिली बनता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से देखोगे तो हम कंटिन्यूसली कह सकते हैं कि इजीली एक नेगेटिव priceaction बनता हुआ नजर आ रहा है। पहले अगर मैं कल आपके कल मैंने अगर आपको देखा होगा एनालिसिस वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया था कि प्राइस इस चैनल के बीच में ट्रेड करी, ठीक है। एंड इसका अगर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन होगा तो एक शार्प सेलिंग हमको तुरंत ही देखने को मिल सकती है। ये पूरी रेंज थी। एंड यहाँ पर देख सकते हो इस कैंडल के अंदर हमको एक सेलिंग ब्रेकडाउन देखने को मिला। उसके बाद देख सकते हो इसको थोड़ा मैं और एडजस्ट कर लूँ तो क्लोजिंग प्राइस के आसपास समवेयर यहाँ पर होता है, ठीक है। तो देख सकते हो मल्टीपल मल्टीपल टाइम इस लेवल को टेस्ट किया प्राइस ने और इसको ब्रेकडाउन किया, काफ़ी अच्छा शार्प सेलिंग I and तुरंत ही रिकवरी भी देखने को मिल गई end of the day and somewhere around इसी के आसपास क्लोजिंग दी, ठीक है। तो कल अगर प्राइस साइडवेज ओपन होकर इस लेवल को अपसाइड ब्रेक कर लेती है, यानी कि सोलह पाँच सौ पचास का लेवल प्राइस क्रॉस करते हैं, हम इसको बाई के लिए छोटी क्वांटिटी में बाई के लिए प्लान कर सकते हैं, लेकिन अग्रेसिवली बाई के लिए प्लान नहीं करना है, क्योंकि अभी भी मेन जो है ट्रेंड इसका नेगेटिव दिख रहा है यहाँ पर छोटे टाइम में, ठीक है। यहाँ पर जैसे फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पर देख रहे priceaction को देखें तो वो नेगेटिव priceaction दिख रहा है, यानी कि डेफिनेटली ऊपर में जो बहुत सारे लोग यहाँ पर कॉल शॉर्ट करके बैठे होंगे, अगर कल प्राइस जो है सोलह पाँच सौ पचास का लेवल या सोलह पाँच सौ पचास का लेवल क्रॉस करते हुए ऊपर की तरफ मोमेंटम करेगी तो सारे जिन लोगों ने यहाँ पर कॉल शॉर्ट करके रखे होंगे, जो ऑप्शन सेलिंग की होगी, उनके स्टॉप लॉस हिट होंगे और वो अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। उसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मोमेंटम अपसाइड भी आ सकता है, ठीक है। लेकिन अगर कल प्राइस साइडवेज ओपन यहीं पर पंद्रह मिनट के अंदर एक रेड कैंडल बना देती और पाँच सौ पचास का लेवल क्रॉस किए बिना यहाँ पर एक रेड कैंडल बनती इसी लेवल के आसपास, तो तब भी हम सेल के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमको नीचे की तरफ मिल सकता है, ठीक है। अगर ये लेवल क्रॉस करता है तो इमीडिएटली हम क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। इस लेवल को क्रॉस करते एक बड़ा मोमेंटम आ सकता सोलह हज़ार चार सौ चालीस का लेवल, ठीक है। राउंड लेवल सोलह हज़ार चार सौ पचास का है, लेकिन चार सौ चालीस का एक राउंड लेवल नंबर बता रहा हूँ। चार सौ चालीस का लेवल क्रॉस करते ही हम इसको सेल के लिए प्लान करेंगे। काफ़ी अच्छा नीचे में शार्प मोमेंटम आ सकता है, कुछ इस टाइप से देख सकते हो। priceaction अभी भी नेगेटिव दिख रहा है, यहाँ से अगर इस लेवल को क्रॉस करते ही शार्प मोमेंटम आएगा, थोड़ा सा मोमेंटम हुआ, आपको अपना प्रॉफिट बुक करना है और एग्जिट कर जाना है, ठीक है। ज़्यादा आपको कभी भी वेट नहीं करना, अगर ऑप्शन बाइंग करते हो तो आपको वेट नहीं करना, मोमेंटम में जो मिला वो अपना, बाकी सब सपना है, ठीक है गाइस। ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा जो मेन सपोर्ट लेवल, जो मेन सपोर्ट की तरफ काम करेगा वो है सोलह चार सौ का लेवल, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर प्राइस चार सौ चालीस का लेवल क्रॉस करेगी तब भी चार सौ का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, या फिर तीन सौ सत्तर तक ये बीच में गैप पेंडिंग है, तो ये गैप फिल होकर फिर प्राइस ऊपर की तरफ मूव कर सकती है। I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आएगी। चलिए स्टॉक देख लेते हैं जिनको कल हम Intraday के अंदर ट्रेड कर सकते हैं। पहला स्टॉक है बैंक बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक है। बैंक ऑफ बड़ौदा का अगर हम देखेंगे डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर तो प्राइस एक डब्ल्यू पैटर्न यहाँ पर बनाती हुई नजर आई। नहीं, ऊपर से देखो शार्प सेलिंग हमको देखने को मिली टॉप लेवल से, उसके बाद डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है एंड समवेयर अराउंड अपने ब्रेकआउट लेवल के आसपास खड़ी। तो यहाँ से अगर ब्रेकआउट होता है तो एक शानदार मोमेंटम कल हमको इसमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। कल अगर मार्केट पॉजिटिव रहता है, banknifty पॉजिटिव रहता है तो एक शार्प मोमेंटम इसमें मिल सकता है, तो हम इसमें बाय के लिए प्लान कर सकते हैं। स्टॉप लॉस की बात करूँ तो अगर साइडवेज ओपन होती है प्राइस तो एक रुपये के आसपास आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। वन is to two target के लिए हम प्लान कर सकते हैं। दो से तीन तीन से चार रुपये के आसपास आपको मोमेंटम मिल सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है मारिको। मारिको के अंदर बात करूँ तो आज हमको काफ़ी अच्छी सेलिंग इसमें देखने को मिली। डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देखोगे तो प्राइस अपने टॉप लेवल के आसपास खड़ी है, देख सकते हो। जो भी स्विंग हाई बनाया रिसेंटली उसी स्विंग हाई को यहाँ पर बनाया। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर एक डोजी कैंडल थी बड़ी वीक वाली, उसके बाद हमको आज रेड कैंडल देखने को मिली और प्राइस अपने सपोर्ट लेवल के आसपास। अगर इस सपोर्ट को ब्रेक करती है यानी कि पाँच सौ पंद्रह पाँच सौ सोलह का लेवल क्रॉस करते ही सोलह पाँच सौ सोलह का लेवल क्रॉस करते ही हम उसको सेल के लिए प्लान कर सकते हैं, या फिर पाँच सौ सत्रह का लेवल क्रॉस करते ही हम इसको सेल के लिए प्लान कर सकते हैं। एक शार्प मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है, ठीक है। काफ़ी अच्छा सेलिंग प्रेशर इसमें आ सकता है। तो वन is to target रहना चाहिए, यानी कि तीन से चार रुपये का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं, सेल। सेल को अगर आप देखोगे यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर, जैसे मैं हटा देता हूँ एक बार, डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है यहाँ पर। अगर सेल को डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर यहाँ पर देखोगे तो प्राइस में क्या हुआ, एक गैप पेंडिंग है बीच में, यहाँ पर देख सकते हो एक गैप पेंडिंग, यानी कि प्राइस यहाँ से गैप डाउन ओपनिंग हुई थी, उसके बाद एक शार्प रिकवरी चल रही है, ठीक है। तो या तो कल यहाँ पर बड़ा मोमेंटम आ सकता है, ये पूरा गैप ये गैप फिल हो सकता है, या फिर हमको एक अगेन सेलिंग प्रेशर आ सकता है, ठीक है। तो कल हमको बाय और सेल दोनों के लिए रेडी रहना है, दोनों तरफ कहीं किसी भी तरफ एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है। अगर मार्केट पॉजिटिव पॉजिटिव रहता है तो बाय के लिए काफ़ी अच्छा आपको पॉजिटिव मोमेंटम इसमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो प्राइस अगर सतहत्तर का लेवल क्रॉस करते हैं हम उसको बाय के लिए प्लान करेंगे। और अगर सेल के लिए बात करूँ तो प्राइस अगर पिचहत्तर पॉइंट सिक्सटी का या फिफ्टी का लेवल seventy five point fifty का लेवल क्रॉस करते हैं हम उसको सेल के लिए भी प्लान कर सकते हैं। दोनों तरफ रेडी रहना, इस रेंज के बीच में आपको कहीं नहीं करना, ठीक है। इस रेंज के बीच में ये जो दो रेंज दिख रही है इसके बीच में आपको ट्रेड नहीं करना। ऊपर की तरफ ब्रेकआउट ले बाय के लिए प्लान करेंगे, नीचे तरफ ब्रेकडाउन ले सेल के लिए प्लान करेंगे। चलिए लास्ट स्टॉक और देख लेते हैं।
लास्ट स्टॉक है आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल, ठीक है। ये इसको अगर आप देखोगे आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल लाइफ को, तो यहाँ पर देख सकते हो प्राइस अपने इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल के आसपास ट्रेड करी, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो प्राइस जो लास्ट टाइम एक स्विंग हाई बनाया था उसी के आसपास आ चुकी है। आज शानदार मोमेंटम हुआ, तो इस मोमेंटम को कल प्राइस या तो अपसाइड कंटिन्यू करेगी या फिर डाउन साइड कंटिन्यू करेगी, ठीक है। दोनों में से एक तरफ काफ़ी अच्छा मोमेंटम हो सकता है। तो यहाँ पर एक मैंने रेंज क्रिएट की, इस रेंज की अपसाइड अगर ब्रेकआउट लेता है तो हम बाई के लिए प्लान करेंगे। पाँच सौ पचास का लेवल क्रॉस करते ही पाँच सौ इक्यावन के बाद हम इसको बाई के लिए प्लान कर सकते हैं। सेल के लिए अगर मिलेगा तो पाँच सौ बयालीस का लेवल जब तक क्रॉस नहीं हो तब तक हमको सेल के लिए ट्राई नहीं करना है। चार से पाँच रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा, one is to two target दोनों के लिए आपको प्लान करना है, ठीक है। I hope कि पूरे स्टॉक जो मैंने बताया वो आपको समझ में आए होंगे और कल जो मैंने स्टॉक दिए थे डेफिनेटली उनमें काफ़ी अच्छा पैसा आपका बना होगा, ठीक है। तो ये पूरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं एंड ऐसे अगर वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ टाइम पे आप चीज़ों को देख पाओ एंड देखने के बाद सारी चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाओ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।